So hello everyone, this is your Gaurav भैया। तो जैसे कि आप जानते हो यार, इस बार फिर से CBSE ने आपका काफी ज्यादा सिलेबस चेंज कर दिया है। तो आज की वीडियो के अंदर यार मैं आपको ना साइंस का जो Deleted Syllabus है ना वो बताने वाला हूँ, और मैं ना बहुत ही सिंपल तरीके से बताऊंगा, इतना सिंपल तरीके से बताऊंगा कि आपको यार ऐसे समझ आ जाएगा। तो चलो यार वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखो यार, ये जो मैं सिलेबस आपको बताने वाला हूँ ना, ये आपका 2023 से लेके 2024 वाला जो सेशन वाले बच्चे हैं ना उनका सिलेबस है। और देखो यार यहाँ पे ना दो टाइप के बच्चे होंगे। पहले तो बच्चे ऐसे होंगे जिनके पास यार साइंस के ना लेटेस्ट वाली जो एनसीईआरटी बुक है वो होगी। तो यार जिनके पास लेटेस्ट वाली एनसीईआरटी बुक है उनको यार ये वीडियो देखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपकी जो लेटेस्ट वाली एनसीईआरटी बुक है ना उसके अंदर जो चीजें है ना वो बिल्कुल लेटेस्ट सिलेबस के हिसाब से दे रखी है, तो आपको यार ये वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। लेकिन वहीं पर दूसरे टाइप के ऐसे भी बच्चे होंगे जिन्होंने यार अपने बड़े भाई बहन से या फिर अपने सीनियर से ना पुरानी एनसीईआरटी बुक ले ली होगी, और वो बच्चे ना बहुत ज्यादा कंफ्यूज होंगे कि भैया क्या हम पुरानी बुक से भी पढ़ाई कर सकते हैं। बिल्कुल पढ़ाई कर सकते हो, बस आपको ना जो जो चीजें मैं अभी बताने वाला हूं ना, बस आप अपनी बुक में ना वो मार्क कर लेना, बस वो चीजें आपको नहीं पढ़नी, उसके अलावा जितनी भी चीजें बच जाएंगी वो सारी आपको पढ़नी है। तो चलो यार शुरू करते हैं। तो सबसे पहला चैप्टर है आपका केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन वाला चैप्टर, और इसके अंदर से कोई भी रिडक्शन नहीं हुई है, यानी कि आपको ये पूरा चैप्टर पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद सेकंड चैप्टर आता है आपका एसिड बेस एंड सॉल्ट वाला, और इसके अंदर भी कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है, तो ये चैप्टर भी आपको पूरा करना है, क्लियर। इसके बाद थर्ड चैप्टर आता है आपका मेटल एंड नॉन मेटल वाला, इसके अंदर से भी कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है, तो ये चैप्टर भी आपको पूरा करना है, क्लियर। इसके बाद अगला चैप्टर आता है chapter number four carbon and its compound वाला, और इस चैप्टर के अंदर से भी कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है, तो ये चैप्टर भी आपको पूरा करना है, क्लियर। इसके बाद अगला चैप्टर आता है आपका chapter number five periodic classification of elements, और ये जो चैप्टर है ना ये आपका पूरा डिलीट हो गया है, यानी कि ये चैप्टर आपको टच भी नहीं करना, इसको खोल के भी मत देखना, इस चैप्टर में से आपका एक नंबर का क्वेश्चन भी नहीं आने वाला, ठीक है। तो ये आप बिल्कुल मत पढ़ना। देखो यार यहाँ पे ना काफी बच्चे ना ओवर कॉन्फिडेंस के अंदर आ जाएंगे, वो ये सोचेंगे कि यार इस बार है ना बहुत सारी चीजें डिलीट हो गई हैं तो हमारा जो फाइनल पेपर है ना वो भी ईजी आएगा। ऐसा नहीं है, भले ही आपका सिलेबस डिलीट हो गया, बहुत सारी चीजें आइनों की कट हो गई हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आपका जो फाइनल पेपर है वो इजी आएगा। इनफैक्ट इस बार जो पेपर है ना वो आपका मुश्किल आने वाला है। इसीलिए मैं आप सभी बच्चों को ना एक एडवाइस देना चाहूंगा कि इस बार है ना आप सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी के ऊपर डिपेंड मत रहना, आपको एनसीईआरटी करनी है, लेकिन इस बार है ना जो आपका पेपर है वो सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी से नहीं बनेगा। इस बार जो आपका पेपर है वो एनसीईआरटी के साथ साथ एनसीईआरटी एग्जाम्पलर से भी बनेगा, क्योंकि पिछले सेशन वाले जो बच्चे थे उनके पेपर के अंदर भी बहुत सारे जो क्वेश्चन है वो एनसीईआरटी एग्जाम्पलर से आए थे। इसीलिए मैं आप सभी बच्चों को बोलूंगा कि इस बार है ना आप एनसीईआरटी के साथ साथ एनसीईआरटी एग्जाम्पलर वाली जो बुक है ना उसको भी परचेज कर लेना और दोनों बुक से तैयारी करना। हाँ यार एक चीज और मैं बताना चाहूंगा आपको कि एनसीईआरटी एग्जाम्पलर वाली जो बुक है ना वो थोड़ी सी हार्ड है और ऊपर से वो बुक जो है ना वो अनसोल्ड बुक है, इसलिए मैं आपको कहूंगा कि आप ना अनसोल्ड वाली एनसीईआरटी एग्जाम्पलर मत परचेज कर लेना। मेरे पास एक और एनसीईआरटी एग्जाम्पलर है और ये है आपकी एडुकार्ट की एनसीईआरटी एग्जाम्पलर। इस बुक में एक खास बात है कि जितने भी आपके एनसीईआरटी एग्जाम्पलर वाले क्वेश्चन है ना, वो आपके सारे के सारे इसमें सोल्ड मिलेंगे। इसलिए मैं आपको कहूंगा कि आप है ना एनसीईआरटी एग्जाम्पलर वाली बुक तो परचेज करना, लेकिन अनसोल्ड वाली मत कर लेना। उसकी जगह एडुकार्ट की जो सोल्ड एनसीईआरटी एग्जाम्पलर है ना, ये वाली बुक परचेज करना, काफी अच्छी बुक है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप इस बुक को परचेज कर सकते हो। देखो यार, ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, जेन्युइनली ये बुक मैंने अपने पैसों से खरीदी है और ये बुक मेरे को बहुत अच्छी लगी, इसीलिए मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप इस बार क्या करेंगे, एनसीईआरटी के साथ साथ एनसीईआरटी एग्जाम्पलर से भी तैयारी करेंगे। जब आप इन दोनों बुक से तैयारी करोगे ना, तभी जाके आपके बहुत अच्छे नंबर आएंगे। क्लियर? चलो अब हम वापस अपने सिलेबस पे चलते हैं। इसके बाद आपका अगला चैप्टर आता है chapter number six, life process वाला चैप्टर, और इसके अंदर से भी कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है, तो ये चैप्टर भी आपको पूरा करना है। इसके बाद सेवंथ चैप्टर आता है आपका कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, इसके अंदर भी कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है, तो ये भी आपको पूरा करना है। अगला चैप्टर आता है चैप्टर नंबर एट, रिप्रोडक्शन वाला, और इसके अंदर भी कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है, तो ये भी आपको पूरा करना है। हालांकि यार ये चैप्टर बॉयज को पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी बॉयज ने ना इस चैप्टर के अंदर पीएचडी की होती है, तो उनको यार इस चैप्टर में कोई दिक्कत आती ही नहीं है, वो ऑलरेडी इस चैप्टर में मतलब माहिर होते हैं। इसके बाद अगला चैप्टर आता है आपका हेरिडिटी एंड एवोल्यूशन वाला चैप्टर। इस चैप्टर में देखो एक चीज का ध्यान रखना, इस चैप्टर के ना दो पार्ट हैं, एक पार्ट है हेरिडिटी वाला, दूसरा पार्ट है आपका एवोल्यूशन वाला, ठीक है। तो जो इवोल्यूशन वाला पार्ट है ना वो आपका कट हो चुका है, ठीक है। तो इस चैप्टर का सिर्फ और सिर्फ जो हेरिडिटी वाला पार्ट है वो आपको पढ़ना है, इवोल्यूशन वाला जो पार्ट है वो आपको नहीं करना है। क्लियर? इसके बाद अगला चैप्टर आता है आपका chapter number ten, light reflection and refraction. इस चैप्टर में से ना आपका सबसे ज्यादा नंबर का पेपर बनता है, और इस चैप्टर में से आपकी जितनी भी डेरिवेशन है ना वो आपकी कट हो चुकी है, तो डेरिवेशन आपको नहीं करनी है। बहुत सारे बच्चे ना कंफ्यूज हो जाते हैं, वो है ना डेरिवेशन को और न्यूमेरिकल को सेम समझ लेते हैं। नहीं, ऐसा नहीं है, डेरिवेशन अलग होती है, न्यूमेरिकल अलग होते हैं। तो न्यूमेरिकल जो है वो आपके सिलेबस के अंदर है, लेकिन जो डेरिवेशन है वो आपके सिलेबस से कट हो चुकी है, तो वो आपको नहीं करनी। क्लियर? चलो अगला चैप्टर आता है चैप्टर नंबर इलेवन, ह्यूमन आई वाला चैप्टर। और इस चैप्टर में ना एक टॉपिक होता था, बहुत छोटा सा टॉपिक होता था, colour of sun at sunrise and sunset, कि सनराइज के टाइम और सनसेट के टाइम जो हमारा सन का कलर है वो रेड क्यों होता है। इस टाइप का एक क्वेश्चन आपके पेपर में बहुत बार आता था, लेकिन इस बार ये वाला जो क्वेश्चन है ये आपके सिलेबस से कट है, तो ये वाला क्वेश्चन आपको नहीं करना, ठीक है। बस ये एक छोटा सा टॉपिक छोड़ के बाकी पूरा चैप्टर आपको करना है। क्लियर? इसके बाद अगला चैप्टर आता है चैप्टर नंबर ट्वेल्व, इलेक्ट्रिसिटी। इसके अंदर से भी कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है, तो ये भी आपको पूरा करना है। इसके बाद अगला चैप्टर आता है आपका chapter number thirteen, magnetic effects of electric current. और इस चैप्टर में से आपके तीन टॉपिक कट हो चुके हैं। पहला टॉपिक है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, जिसकी शॉर्ट फॉर्म हम ईएमआई बोलते हैं, ठीक है, ये आपका कट है। अगला टॉपिक आता है इलेक्ट्रिक मोटर, तो ये भी आपका कट है। और थर्ड टॉपिक आता है इलेक्ट्रिक जनरेटर, तो ये भी आपका कट है। तो ये तीन टॉपिक छोड़ के आपको पूरा का पूरा जो चैप्टर है वो करना है। क्लियर? अगला चैप्टर आता है chapter number fourteen, sources of energy. और ये चैप्टर देखो आपका पूरा कट है, ठीक है, तो ये चैप्टर भी आपको खोल के भी नहीं देखना, ये आपका पूरा कट है। क्लियर? अगला चैप्टर आता है chapter number fifteen, our environment वाला चैप्टर। और इस चैप्टर के अंदर से कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ है, तो ये चैप्टर आपको पूरा करना है। क्लियर? इसके बाद आपका फाइनल चैप्टर आता है चैप्टर नंबर 16, जिसका नाम है मैनेजमेंट ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज। देखो यार, इस चैप्टर को थोड़ा सा ध्यान से समझने की कोशिश करना। ये जो चैप्टर है ना, ये आपके पेपर के अंदर नहीं आएगा, यानी कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये आपका कट है, लेकिन ये जो चैप्टर है ना, ये आपका वाइवा के अंदर आएगा। अब वाइवा का मतलब क्या होता है, अगर आपको वैसे तो मेरे ख्याल से पता होगा बहुत सारे बच्चों को वाइवा क्या होता है, अगर आपको नहीं पता तो मैं बता देता हूँ। जब आपके एग्जाम्स होते हैं ना, तो एक प्रैक्टिकल एग्जाम्स भी होते हैं, जिसमें क्या होता है कि दूसरे स्कूल से कोई एक एग्जामिनर आता है आपके स्कूल के अंदर और वो है ना आपका वाइवा लेता है। वाइवा का मतलब क्या होता है कि वो आपके सिलेबस से रिलेटेड ओरल क्वेश्चंस पूछेगा, ठीक है। तो ओरल क्वेश्चन पूछते टाइम वो इस चैप्टर में से क्वेश्चन पूछ सकता है। तो एक काम करना, इस चैप्टर के आप ना कोई क्वेश्चन वगैरह याद मत करना, बस आप इस चैप्टर को ना थोरोली एक बार पढ़ लेना, ठीक है। एक बार इस चैप्टर की समरी वगैरह पढ़ लेना, दैट्स इट. इसका मतलब इस चैप्टर के कोई भी क्वेश्चंस आपको नहीं पढ़ने हैं, बस आप इस चैप्टर को ऊपर ऊपर से एक बार नजर मार लेना। हालांकि ये जो चैप्टर नहीं बहुत ज्यादा ईजी चैप्टर है। इसके अंदर मैं बताऊं किस टाइप के टॉपिक्स हैं, जैसे आपका ग्लोबल वार्मिंग वाला टॉपिक हो गया, ठीक है, कि ग्लोबल वार्मिंग क्यों होती है और ग्लोबल वार्मिंग से हमें क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं, या फिर ऐसे टाइप के क्वेश्चन की ओजोन लेयर की हमें क्यों जरूरत है, ओजोन लेयर हमें किस चीज से बचाती है। बच्चा बच्चा जानता है यार कि ओजोन लेयर जो है वो हमें अल्ट्रावायलेट रेज से बचाती है, राइट। तो जो बेसिक टाइप के क्वेश्चन है ना, वही इस चैप्टर के अंदर है, ठीक है। तो एक बार ऊपर ऊपर से नजर मार लेना इस चैप्टर में, लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो चैप्टर है ये आपके सिलेबस के अंदर नहीं है। क्लियर, समझ आया आपको? तो मेरे ख्याल से यार देखो, मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से आपको जो Deleted Syllabus है वो बहुत अच्छे से मैंने आपको समझा दिया है कि किस चैप्टर में से कितनी कितनी चीजें आपकी कट है। क्लियर, मेरे ख्याल से आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। तो देखो यार, इस वीडियो में मैंने बस आपको साइंस का जो Deleted Syllabus है ना वो बताया, लेकिन अगर आपको किसी और बाकी सब्जेक्ट का सिलेबस जानना है ना, जैसे मैथ हो गया, एसएसटी हो गया, हिंदी, इंग्लिश, कंप्यूटर, संस्कृत, जितने भी सब्जेक्ट है ना, उन सभी सब्जेक्ट का जो Deleted Syllabus है वो मैंने अपने इसी चैनल के ऊपर ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। तो आप मेरे चैनल पर जाके यार बाकी किसी भी सब्जेक्ट का जो सिलेबस है वो देख सकते हो। और इसी तरीके से मैंने ना बहुत सिंपल तरीके से बाकी सब्जेक्ट्स का सिलेबस बताया, तो आप प्लीज देख लेना। और जाते जाते यार देखो, वीडियो को लाइक जरूर कर देना, ठीक है। बहुत मेहनत लगी इस टाइप की वीडियो बनाने में। रात के करीब 3 बजे हुए हैं, रात के 3 बजे मैं अपनी नींद सेक्रीफाइस करके आप सबके लिए वीडियो बना रहा हूं, तो इतना तो बनता है यार कि आप जाते जाते वीडियो को लाइक कर दो। और हाँ यार, मैं अपने इस चैनल के ऊपर है ना आपका जो सिलेबस है ना वो भी स्टार्ट करने वाला हूं, तो प्लीज आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, ताकि जब भी मैं अगली वीडियो अपलोड करूँ ना तो आपको पता चल जाए। और जाते जाते यार इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और क्लासमेट के साथ जरूर शेयर कर देना, ताकि उनको भी जो डिलीटेड और लेटेस्ट सिलेबस है ना वो पता चल सके, क्योंकि बहुत सारे बच्चे अभी भी ऐसे हैं जिनको यार ये तक नहीं पता कि जो सिलेबस है वो डिलीट हो गया है, ठीक है। तो प्लीज यार इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और क्लासमेट के साथ जरूर शेयर कर देना। तो गाइस मिलते हैं फिर अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए good bye and have a nice day.